देवात्मा हिमालय की तलहटी में बसा जम्मू कश्मीर पर्यटन की दृष्टि से अधिकतर लोगों की पहली पसंद है। इसके साथ ही gayatri साधना के लिए भी यह स्थान अति उत्तम है। अनेक ऋषियों ने यहाँ तप साधना की है। उनकी तप ऊर्जा आज भी वातावरण में घनीभूत है। अखिल विश्व gayatri pariwar के प्रमुख द्वय श्रद्धेय Dr pranav Pandya जी एवं श्रद्धेया शैल दीदी के निर्देशन और मार्गदर्शन में इन दिनों जम्मू कश्मीर के सुंदरबनी में स्थित gayatri शक्तिपीठ में gayatri महामंत्र की सामूहिक रूप से सात्विक साधना की जा रही है। इस साधना में जम्मू कश्मीर के अनेक युवा भी शामिल हो रहे हैं। लोगों में gayatri साधना से वैचारिक शुद्धता भी आने लगी है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय के प्रतिकुलपति आदरणीय Dr.Chinmay pandya जी ने सुंदरबनी साधना स्थली के विषय में कहा।
सभी gayatri pariwar के भाई बहनों को हृदय से प्रणाम, सभी का अभिनंदन। हम लोग भारतीय चिंतन में एक विषय साथ में लेते हैं, बोलते भी हैं उस विषय में कि हर भूमि की अपनी एक पुकार होती है, अपनी एक आवाज़ होती है। वर्षों पहले भारत के एक बड़े प्रसिद्ध उद्योगपति, नाम न भी बोलूं तो लोग जान जाएंगे, पूज्य gurudev के पास आए और gurudev से बोले कि gurudev, हमारा जो क्षेत्र है, हमने बहुत बड़ी भूमि ली है, यहाँ पर कॉलोनी बनाने का मन है, जामनगर के पास भूमि है। तो gurudev ने कहा, बेटा उस भूमि की आवाज़ कुछ और है, वहाँ पर तो ऑयल की रिफाइनरी खोल। तो बोले वहाँ पर आएगा कौन, बहुत ही उजाड़ है, एकदम वीरान है, इतनी दूर में रिफाइनरी खोलेंगे तो आएगा कौन। gurudev बोले कि बेटा हर भूमि की अपनी एक पुकार होती है, कहीं पर देवालय बनता है, कहीं भूमि चाहती है कि विद्यालय बने, कहीं भूमि चाहती है चिकित्सालय बने। उस भूमि की आवाज़ है कि वहाँ पर ऑयल की रिफाइनरी बने, और कुछ बनाएगा तो उस जगह की जो आवाज़ है वो संतुष्ट नहीं हो पाएगी। और बाद में इतिहास गवाह है कि वहाँ पर क्या घटा। वैसे ही इस भूमि की, सुंदरबनी की अपनी एक आवाज़ है। हिमालय से सुरम्य दृष्टि से घिरा हुआ नैसर्गिक स्थान, प्राकृतिक सुषमा के मध्य, इस भाव के साथ है कि वहाँ पर व्यक्ति जाए और gurudev ने जो हिमालय का ध्यान बताया उसको गहराई के साथ अपने मन में, चिंतन में, साधना में प्रतिष्ठित कर सके, आत्मसात कर सके। वो जो साधना भूमि है बड़े ही पवित्र भाव को लेकर के आई। भौगोलिक दृष्टि से बिल्कुल उस स्थान पर है जहाँ पर भारत की सीमाएं पाकिस्तान से, चीन से, दोनों से लगभग लगभग थोड़ी दूरी पर मिलती हैं। भारत का एकदम सीमांत क्षेत्र, एक तरफ सुरम्य हिमालय है, दोनों तरफ भौगोलिक दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान है। और उस जगह पर अपने gayatri pariwar के कार्यकर्ताओं ने अद्भुत श्रम के द्वारा साधना भूमि का निर्माण किया है। वहाँ पर ये जो साधना शिविर प्रारंभ हो रहे हैं, निश्चित रूप से हर साधक के मन में एक नवीन प्रेरणा को जगाने के लिए, उमगाने के लिए आए हैं, उस भाव को पैदा करने के लिए आए हैं जो साधना को शीर्ष पर प्रतिष्ठित करने के लिए आवश्यक होता है। हमको साधना करनी हो, भगवान गीता में बोलते हैं, तो उसके लिए नौ चरणों का एक अनुबंध है, उसका परिपालन आवश्यक हो जाता है। व्यक्ति को पढ़ाई करनी हो तो लाइब्रेरी में जाता है, उसके लिए अपने उपयुक्त वातावरण को ढूंढता है। हॉस्पिटल है तो हॉस्पिटल में हर कमरे में बैठ कर के आप ऑपरेशन नहीं कर सकते, आपको ऑपरेशन के लिए उपयुक्त वातावरण की आवश्यकता होती है। छोटा सा कंप्यूटर लगाना है तो आपको एसी लगाना पड़ता है, उसके लिए उपयुक्त वातावरण की आवश्यकता होती है, नहीं तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जो हैं वो ख़राब होने लग जाते हैं। जब एक छोटे से गैजेट को उपयुक्त वातावरण की आवश्यकता है तो मनुष्य को क्यों नहीं होगी? हर व्यक्ति को अपनी साधना के लिए उपयुक्त वातावरण की आवश्यकता होती है और वो जो उपयुक्त वातावरण है जहाँ पर सहजता से साधना की जो अंतर्मन की पुकार है वो उस गति को, उस प्रवाह को प्राप्त करती है जिसके माध्यम से हम उस दिव्य सत्ता से एकाकार हो पाते हैं जिसको हमने परमात्मा, ईश्वर, पुरुषोत्तम कह करके पुकारा। आदि शक्ति माँ gayatri से जुड़ने के लिए जिस स्थान की आवश्यकता है वो उस स्थान पर मिलता है। नाम भी ऐसा है, सुंदर वन, जहाँ पर अपने आप जो सुरम्य वातावरण है, अरण्य का वातावरण है, वो इतना सुंदर और सुषमा से भरा हुआ है कि मन सहज ही आकर्षित हो जाता है साधना करने के लिए। हम लोग जब भारतीय वैदिक साहित्य को पढ़ते हैं तो उसमें वेदों के भी चार हिस्से कहे गए, मंत्र हैं, संहिता हैं, आरण्यक हैं और उपनिषद हैं। जो मंत्र हैं उनका जो कलेक्शन है, उनका संकलन है, वो संहिता बना। संहिता को पढ़ने के लिए, संहिता का जो आध्यात्मिक पक्ष है उसको पढ़ने के लिए ऋषि बोलते हैं कि अरण्य का, वन का होना आवश्यक है, क्योंकि वहाँ बैठकर उन विषयों पर चिंतन करने से मन में उनके प्रति सहज वृत्ति का अभ्युदय होता है। सोच के देखें कि जिस समय में इतना वैचारिक और सांसारिक प्रदूषण नहीं था, तब ऋषियों ने चिंतन दिया कि आपको आध्यात्मिक वृत्तियों को अपने मन में जगाने के लिए अरण्य में, वन में, एकदम सुरम्य वातावरण में होना अनिवार्य है। तो आज की परिस्थितियों में क्यों समीचीन नहीं होगा? इसीलिए उस जगह पर साधना के लिए उपयुक्त भूमि का निर्माण किया गया, ताकि वहाँ पर gayatri साधक बैठकर अपने जीवन के मूल उद्देश्य का स्मरण कर सकें, पूज्य gurudev वंदनीय mataji से जुड़ सकें, भावनात्मक सघनता को अनुभव कर सकें, आध्यात्मिक प्रतिष्ठा को प्राप्त कर सकें। वो सभी साधकों के जीवन में आए, ऐसी शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं।
शांतिकुंज haridwar के मार्गदर्शन में पवित्र तवी नदी के निकट स्थित गायत्री शक्तिपीठ सुंदरबनी को साधना केंद्र के रूप में विकसित किया जा रहा है। सनातन संस्कृति के अनुसार समस्त संस्कार भी संपन्न कराए जा रहे हैं। इसके साथ ही युवाओं को स्वावलंबी बनाने की दिशा में कार्य किया जा रहा है। आपका भी जब मन हो तो एक बार अवश्य पधारें और ऋषियों की तप ऊर्जा और सात्विक साधना का अनुभव प्राप्त करें।